गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Manoranjana Shukla, आपकी संस्कृत टीचर। आज हम आपको पाठ चार उपनिषद वाक्य पढ़ाने जा रहे हैं। तो बच्चों, दो श्लोक हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो आज हम तीन श्लोक और पढ़ेंगे। तो पहले हम दो श्लोकों को एक बार फिर से रिपीट करे देते हैं। आशरीरम शरीरेषु अवनवस्थेषु अवस्थितं महांतम विभूतमानं मात्वा धीरो न शोचति। तो बच्चों, कहने का तात्पर्य हमने पहले ही बताया है आपको कि ईश्वर रूपी जो आत्मा है, ठीक है, आत्मा को परमात्मा का रूप कहा गया है। तो जो सबके शरीर में विद्वान होती है, हमारे, आपके, पशु पक्षी, है ना, तो विद्वान होती है और चलायमान चीज़ों में यह स्थिर है। तो जो व्याप मनुष्य व्यापक परमात्मा को जान लेते हैं, वह धीर पुरुष कभी भी जन शोक रहित हो जाते हैं, मतलब कभी भी किसी जाने, किसी के जाने का शोक नहीं करते हैं। दूसरा है, न आत्मा प्रवचेन लभ्यो न मेध्या न बहुना श्रुतेन यमे वेश वृणेतु तेन लभ्यस्तेष आत्मा प्रवणेतु तनुष्वाम। यानी वह जो आत्मा रूपी परमात्मा है, वह हमें पढ़ाने पर या उपदेश देने से नहीं मिल सकती और वह बुद्धि से भी प्राप्त नहीं होती और ना ही उसे बहुत से शास्त्रों के पाठ से प्राप्त किया जा सकता है, परंतु जिसको वह स्वीकार कर लेती है उसे उसी को वह प्राप्त होती है। वह प्रभु उसी पर अपना स्वरूप प्रकाशित करता है, है ना। कहने का मतलब बच्चों ये है कि इसे ना ही हम पढ़ने से, ना ही उपदेश लेने से और ना ही बुद्धि से प्राप्त कर सकते हैं। इसे ना ही हम शास्त्र पढ़कर प्राप्त कर सकते हैं। यानी जिस जिसको वह आत्मा परमात्मा जो है स्वीकार कर लेती है, उसी के सामने वह, उसी को वह प्राप्त होती है। यानी प्रभु उसी का, उसी को अपना रूप प्रकाशित कर देता है, ठीक है। तीसरा है, नावृतो दुश्चरित शांतो न न समाहिता न शांतम मानसो वापि प्रज्ञानेनु अनुपात, ठीक है। तो इसका देखिए, जो मनुष्य दुराचारी से नहीं हटता है, यानी दुराचारी ही रहता है, अशांत रहता है, जिसकी बुद्धि स्थिर नहीं, जिसका मन चंचल है, वह केवल तर्क से भगवान को नहीं पा सकता है। ठीक है बच्चों, एक बार फिर से सुन लो। जो मनुष्य दुराचारी से नहीं हटता, हमेशा दुराचारी ही रहता है, अशांत रहता है, जिसकी बुद्धि भी स्थिर नहीं होती है और जिसका मन चंचल है, वह केवल तर्क से भगवान को नहीं पा सकता है। ठीक है। चौथा देखिए, उत्तिष्ठम जागृत पापे बरानी बोध छुरस्य धारा निशिता दुरात्य दुर्गे पत पतस्थ कव्य वरदानतः। यानी बच्चों, आ, ये आ, कहा गया है, यमराज कहता है मनुष्यों से, ठीक है? ये ये संवाद यमराज के बीच हो रहा था। तो यमराज कहता है कि उठो हे मनुष्य, उस परमात्मा को जानने के लिए अविद्या रूपी नींद से उठ जाओ, है ना? जागो और श्रेष्ठ आचार्य जनों के सत्संग से ईश्वर को समझो। हे मनुष्य, यह रास्ता आसान नहीं। इस तत्वदर्शी ज्ञान को तलवार की तेज के धार के समान है। जो तत्वदर्शी ज्ञान है, यह तेज तलवार की धार के समान है, जिस पर चलना अत्यंत कठिन है। तो बच्चों, ये यमराज ने कहा है कि हे मनुष्य, उठो, जागो और सत्संग का, सत्संग अच्छे जो सज्जन हैं उनके पास जाकर सत्संग करो और ईश्वर को समझो, है ना? ये अविद्या रूपी नींद से उठने के लिए कह रहे हैं कि जो हमारे शरीर में अज्ञान भरा हुआ है उससे जाग जाओ और अच्छे जो आचार्य हैं उनके पास जाओ और ईश्वर को समझो। यह रास्ता बहुत कठिन है है ना? ये तत्वदर्शी ज्ञान को पाना उस प्रकार है जैसे तलवार की नोकीली धार पर चलना। जिस प्रकार तलवार पर चलना कठिन होता है, उसी प्रकार इस रास्ते पर चलना भी बहुत अधिक कठिन है। ठीक है बच्चों, अब चौ पांचवा देखिए, वायुरथ को भुवन प्रविष्टो रूपम रूपम प्रतिरूपम बभूम एकस्था सर्वभूतांतरात्मा रूपम रूपम प्रतिरूपो बहिष्य। यानी जैसे वायु संसार के सभी पदार्थों में प्रविष्ट होकर भी उन सभी पदार्थों का रूप धारण कर लेती है, उसी प्रकार सबका साक्षी एक ईश्वर ही है है ना? प्रत्येक वस्तु में विद्वान होते हुए भी उन सबसे अलग रहती है। मतलब जो ईश्वर है, हम सभी जानते हैं कि सभी जगह ईश्वर विद्वान है, ठीक है? लेकिन ईश्वर क्या हमें दिखाई देते हैं? नहीं देखते हैं। लेकिन हमारा विश्वास है कि ईश्वर है, हम और आपका जीवन है, इसका अर्थ है कि ईश्वर है, है ना? तो इसी ये जो आत्मा है, जो शरीर के अंदर जो आत्मा है, ये एक वायु की तरह है, ठीक है? एक हवा है जो सबके अंदर विद्वान होती है, ठीक है? और जब हवा शरीर से निकल गई तो इंसान मर जाता है, है ना? तो ये आत्मा जो है इसे परमात्मा का रूप कहा गया, ठीक है बच्चों? एक बार फिर से सुन लो। आत्मा जो है परमात्मा का ही रूप है और यह इसका कोई शरीर नहीं होता है ना? पहले ही हमने कहा इसका कोई शरीर नहीं होता है। ये एक वायु की तरह होती है, जैसे वायु हमें दिखाई नहीं देती लेकिन होती है, है ना? ऐसे ही आत्मा होती पर उसका कोई स्वरूप नहीं होता, कोई रूप नहीं होता है, वह हमें दिखाई नहीं देती है। और जब हमारे शरीर से निकल जाती है तो इंसान मृत्यु को प्राप्त कर लेता है ना? तो बच्चों, ये उपनिषद आपको समझ आ गए होंगे। इसे लिखकर आप मुझे सेंड करेंगे, ये आपका होमवर्क है। धन्यवाद।